प्रिचात्रो ब्यवसाय का ध्यन में कच्छा ग्यार्विक अंतरगत हम आज जानेंगे बिदेशी ब्यापार क्या होता तो जैसे कि पूर्वे में हमने देखा था कि जो ब्यापार होता है लाप कमाने की एक्छा से किसी भी प्रकार की जो भी माल का क्रे और विक्रे वाओं का क्रे विक्रे किया जाता है वो ब्यापार के अंतरगत आता है वो दो प्रकार से होता है एक आंतरिक ब्यापार और दूसरा विदेशी ब्यापार तो बता जैसे कि आंतरिक ब्यापार वे ब्यापार कहलाते हैं जो कि एक देश की सीमा के अंदर किया जाते है वो आं है दूसरा हिसके जो भुक्तान होता है वो उसी दैसकी मुद्रा में होता है और इसके अलावा देश के भीतर जो है माल को एक अस्थां से दूसरे स्थान पर भेज़ जाने के बीच में किसी भी प्रकार का कोई पतिवन्ध नहीं होता तो यह अंत्रिक ब्यापार था अब दूसरे जो प्रकार जो बिदेशी ब्यापार है यह क्या है हम देखेंगे कि बिदेशी ब्यापार जो है जसा की बिदेश में किया जाने बाला ब्यापार इसका असा यहां पर यह है कि जब दो या दो से अधिक देशों के बीच में बस्त अंतर राश्ट्री या बिदेशी ब्यापार अर्था दो राश्ट्रों के बीच में किया जाने वाला ब्यावसाय अर्थार राश्ट्री या बिदेशी ब्यापार कहलाता है यहां जब कोई ब्यापार जो है ब्यावसाय दो देश के बीच होता है तो वह हो गया ब्यदेशी ब पूर्ति के लिए एक देश जो है दूसरे देश पर क्या होता है निरभर होता है इसलिए विदेशी व्यापार के आवश्यक्ता होती है फर दूसरा टेक्निकल नालेज तक्निकी ज्यान हर देश में जो है उनके बीच में तक्निकी जो है नालेज वो क्या होता है अलग-अलग होता है तो एक देश एक बस्तु का अच्छी किसम बार निमन लागत पर भी करता है तो यहां तकक्नीकी ग्यान जो है एक देश का अच्छी क्वालट married करते हैं और भाध अधिक मात्र और लार्जी स्किल में करते हैं और लागत को जो है कम से कम करने का प्रियास करते हैं तो तक्निकी ग्यान और फर साधनों का असमान बित्र हो सभी देशों में एक समान प्राक्रतिक संसाधन एबं उत्पादन के साधन जो होते हैं वो एक समान नहीं होते हैं अर्थात हर देश के अपने अलग-अलग प्राक्तिक संसादन होते हैं और जो भी उत्पादन से जुड़े हुए संसादन है बो भी अलग-अलग होते हैं। सभी देशों में एक समान ये जिस्तिती नहीं होते हैं। हता है सभी देश जो है सारी बस्तों का उत्पादन जो है वो ना तो सस्ते में कर सकते हैं ना ही समान रूप से कारे को शल्ता पूर्बक कर सकता है तो यहां पर साधुनों का भी अफनाल बित्रण जो है वो विदेशी ब्यापार को जन में देता है तो इन कारणों से जो है हमें विदेशी ब्यापार की आवशक्ता पढ़ती है दूसरे देश से माल खरीदेने की आवशक्ता पढ़ती है इसकी जो समस्याइं आती हैं विदेशी ब्यापार की समस्याइं किसी भी डाष्ट में कि द्वारा जब विदेशी व्यापार किया जाता जो कुछ मुखे समस्या हे जो उनके सामने आती है तो सबसे पहली समस्या तो मद्रा प्रणाली की होती है प्रतेक देश में भिन मुद्राओं का चलन होता है हर एक देश की अपनी अलग-अलग मुद्रा होती है और जो भी यहाँ पर माल बेचने वाला होता है निर्यात करने वाला जो होता है वो भुक्तान जो है अपनी बस्वू अपनी सिवाओ का भुक्तान जो है वो अपने की मुद्राओं के बिनिमाय में जो है जटलता उत्पन होती है तो इसकी जो एक समस्या है बहुत सबसे बड़ी समस्या कौन सी है मुद्रा प्रणाली के फ़र दूसरा जो है नियम बा कानून हर देश के जो है ब्यापारिक ब्यवसाइक गत्विदियों से संबंद जो है नियम प्रतिवंद चुकि विदेशी ब्यापार में जो है नियक प्रकार की जोकिम रहती है बुख्य रूप से जैसा कि हम संसादन जो देखते हैं माल को भेजने का तो वो है पानी के बड़े-बड़े जहाज तो यहाँ पर जब माल को हम एक स्थान से दूसरे स्थान दूसरे द दूसरे स्थान तक दूसरे देश तक भेजने के बीच में यदि किसी प्रकार की दुरगटना की संभावना उसमें बनती है फिर भुक्तान प्राप्त होता है समय पर या नहीं होता है या पर जिसके दौरा माल प्राप्त किया गया है आय तक ने जिसने माल खरीदा है उसको गटिया क्वालिटी की या निमने क्वालिटी की बस्त में प्राप्त हो गई है फिर लंबा समय आयब नर्याद जो है मुख्रूप से कैसा है सामद्रिक मार्ग से किया जाता है जिससे क्या है उसमें समय लगता है चुकि सामध्रक मार्ग से इसलिए किया जाता है कि माल को भेजने की लागत इसमें क्या होती है। अनेक प्रलेक तयार करने पड़ते हैं तो यहां पर जो आपचा रखता हैं बहुत अधिक मात्रा में होती हैं तो यह कुछ प्रमुक समस्याइं जो हैं विदेशी ब्यापार के इसके बाद हम देखते हैं विदेशी वैपार के लाब क्या है या महत्तु इसका क्या है तो प्राक्रतिक संसादनों का उपयोग यहाँ पर विदेशी वैपार के अंटर का देश ouais hop इसी वस्तों की अधिक मात्रा में किया जाता है जिनके संसादन को जो है दूसरे देशों में निर्यात किया जाता है तो बिविन्द प्रकार के प्राक्रितिक संसादन और उत्पादन के जो भी संसादन है उनका विदेशी ब्यापार के मार्ध्यम से बेहतर उपियोग किया जाता है फ़र दूसरा तीब्रा अर्थिक विकास यहां पर बिदेशी बैयापार में जिन कच्छे पदार्थों की COMHer उती है उनका आयात करके औध्योगे क्विकास किया जा सकता है इसी के साथ बिदेशी बैयापार में बस्तु की मांग जादा हो जाती है ततहा बाजार का यहां पर विस्ता होता है तो बिदेशी वैपार में जो है जो कच्छे पदार्त यदि उनके पास कच्छा माल नहीं है तो उसको हम उसे देश से आयात करके जो है उसको पक्ते माल में बना कर जो है हम अपने देश में और ज्यादा और द्योगेक विकास उसका कर सकते हैं और बस्तु की मांग को हम बढ तो जिससे जो है देश की फर्में जो है वह क्या करते हैं अधिक कोशलता से और कम से कम कीमत पर प्रियास करने का प्रियास करती है ताकि वो विदेश ब्यापार के अंतरगात आने वाले माल का वो सामना कर सके और अपने उत्पादन को और अपनी बिक्री को वो बढ़ा सके फिर बड़े पेमाने पर बचत बिदेशी ब्यापार में जो है बड़े पेमाने पर उत्पादन किया जाता है जिससे क्या है कि फर्म को बड़ी मात्रा में बचत प्राप्त होती है बहुत अधिक मात्रा में जब उत्पादन किया जाता तो उसकी लागत कम हो जाती है और माल की विक्री यहां पर अधिक सधिक मात्रा में करने का प्रयास किया जाता है तो अधिक सधिक वो लाव प्राप्त करता है तो यह कुछ जो माहत्व है इसका और अगले बिंदू में जैसे देखे हैं हम रोजगार में प्रद्धी तो विदेशी ब्यापार में जो है निर से अधिक मात्रा में रोजगार प्राप्त होता है फिर मूल्यों में स्थिर्था विदेशी व्यापार को अधिक आयात मिर्यात के द्वारा बस्तों की मांग एवं आपूर्ति में संतुलन बनाकर मूल्यों में स्थिर्था बनाए रखी जा सकते हैं विदेशी व्यापार के मा माल का हम बहुत अधिक मात्रना जो जो आयत करते हैं। ऐसी स्थिती में मांग और आपूर्ति दोनों का क्या है यहाँ पर हम तालमेल बना कर रखते हैं संतुलन बना रहता है। तो इससे क्या है कि मुल्ली जो है उसकी बस्तू की कीमतों में जो हैं उनमें इस्थिता बनी रह है कि बेदेश ब्यापार में से उब्भूकता उन वास्टूएं का उब्भूक कर सकते जिनना अपने डेश में संभाब नहीं है इसके साथ विदेश ब्यापार की दर्सताम के कारव बस्टूएं अच्छी बाहन कम कीमत पर ट्राप्त होती है और जिससे उन भूगताओं का जीवन इस्तर बढ़ जाता है। तो यहाँ पर बहुत सी ऐसी बस्तुएं, जेयों की हमारे देश में उत्पादित नहीं होती है। तो ब्यापार के माध्यम से है जो है दोलों के बीच पारस्परिक सायोग एवं दोस्ती की भावना का विकास होता है। जिससे जो है की है विशुसान्ती के प्रियास में क्या होती है। होती है। तो ये विदेशी ब्यापार के जो लाब है या इसके महत्तु है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि हानी क्या है। विदेशी ब्यापार से हानी क्या है। तो सबसे पहला जो है राशी पतन का वह विक्सित देश क्या करते हैं। कि बाजार में अपना एक अधिकार पाने के लिए अब एकसित देशों में अपनी सस्ती बस्तों की पूर्ती क्या करते हैं। अर्थात कम से कम कीमत पर बहुत अधिक मात्रा में जो है आपूर्ती को उस देश में वो बढ़ा देते हैं। और उसका मूले भी कम रखने है। तो इस पकार से ये जो है राशी पतन कहलाता है। इससे जो है अब एकसित देश की आर्थिव्यवस्ता यहां पर प्रभावित होती है। अर्थात उस देश का जो उत्पादन है। वो फिर भाजार में उतनी मात्रा में नहीं मिक पाता ह। तो इसी इस्थिती में उनके स्वयम के जो उत्पादन 車े हैं और प्रभावित होती है। विदेशी व्यापार के काट रोओchnitt देश के प्राकृति का संसाधनों की समापती होती है। जिसकी बापसी संभाव नहीं होती है। चुकि विदेशी व्यापार में उत्पादन बहुत लार्ज स्केल में किया जाता है तो प्राक्टिक जो भी संसादन है उनका बहुत तेजी से उपयोग होता है। इस पर क्या हो जाता है डिपेंड हो जाता है निर्भर हो जाता है। जो कि विविन ऐसी इस्तियां जिसमें विविन आपातकालीन इस्तियां जो है युद्ध वगरा की जैसे इस्तियां जो भी बन जाती है वो यहाँ पर इस्तिय बन जाती है। तो एक देश जो है दूसरे द करता है जिससे जो है हमारे देश बास्यों के स्वास्य जीवन पर इसका प्रतिकूल या बुरा प्रभाव पड़ता है पर अंतरराश्री संगर्थ को बढ़ाव के माध्यम से हर राष्ट जो है अपना जो माल पाधन जो है वो दूसरी राष्ट में बेचना चाहता है ऐसी बढ़ती है जिससे उन देशों के बीच में आपस में संगर्थ बढ़ जाता है तो यह जो है अंतरराश्री संगर्थ को बढ़ावा और अंत में जो है विदेशी ब्यापार से क्या साय इसकी आवश्चक्त क्यों है समझाएए विदेशी ब्यापार की जो जटेलता है या दोशों को समझाएगे